Hello guys, how are you, welcome to our channel. इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि कैसे आप ग्रो एप्लीकेशन में ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो। अगर दोस्तों आप एक बिगिनर हो, आपको पता नहीं है कि भाई यहाँ पर कैसे मनी वगैरह ऐड करते हैं, ऑप्शन बाई सेल कैसे किया जाता है, stop loss कहाँ पर लगाया जाता है, तो उसके लिए भाई इस वीडियो को एंड तक देखो। चलिए शुरू करते हैं। तो ग्रो एप्लीकेशन में दोस्तों ऑप्शन ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले ओपन करो। Then यहाँ पर दोस्तों प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना। इसमें दोस्तों आपको ऐड मनी देने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपका बैलेंस नहीं है तो ऐड मनी के ऊपर क्लिक करके बैलेंस वगैरह दोस्तों यहाँ पर एंटर करके यूपीआई के थ्रू यहाँ पे मनी ऐड कर लेना। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर हमारा मनी ऐड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर बैक चलते हैं एंड बात करते हैं किस तरीके से ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे। तो ऊपर की साइड में दोस्तों आपको कुछ इंडेक्स देखने को मिलेगा, देख सकते हैं निफ्टी 50, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी वगैरह सब कुछ दोस्तों यहाँ पर है। ऑल इंडाइसेस के ऊपर क्लिक करके भी बाकी सारे इंडेक्स को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर तो दोस्तों हम बिगिनर के लिए ये वीडियो को बना रहे हैं, इसलिए निफ्टी 50 में ट्रेड करेंगे। इसमें आप ओके करो। अब दोस्तों इसको यहाँ पर क्लिक करके फुल स्क्रीन में इसका चार्ट को ओपन कर लेना। जैसे ही दोस्तों फुल स्क्रीन में ओपन करोगे तो देख सकते हैं निफ्टी 50 काफ़ी ऊपर जा चुका है। इसका दोस्तों प्राइस चल रहा है twenty four thousand six hundred forty rupees के आसपास। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो टाइम फ्रेम इसमें जाके दोस्तों आप चेंज कर लेना। बाई डिफॉल्ट यहाँ पर आपका हो सकता है डे पर सेट रहे, तो इसको दोस्तों आप 5 मिनट में आप सेट कर दीजिए, क्योंकि 5 मिनट में ज़्यादातर लोग ट्रेड करते हैं एंड इसी में दोस्तों अच्छा रहता है। अब ये तो भैया निफ्टी 50 हमारा एक इंडेक्स है, इसमें हम ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। इसका दोस्तों कुछ ऑप्शन होते हैं, जैसे कि नीचे देख सकते हैं ऑप्शन चेन। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने ये बहुत सारे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। देख सकते हैं लेफ्ट साइड में आपको कॉल वाला ऑप्शन देने को मिलेगा, राइट साइड में आपको पुट वाला ऑप्शन देने को मिल जाएगा। तो इसमें दोस्तों आप किस तरीके से call put option buying selling कर सकते हो वो बताने से पहले मैं आपको और कुछ बात बताना चाहता हूँ। जैसे कि भाई ऑप्शन ट्रेडिंग काफ़ी रिस्की होता है, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर भाई आप और कोई एक लैपटॉप, टैबलेट या फिर कह लो मोबाइल लेके आ जाइए। हमारे पास भी देख सकते हैं ये और एक मोबाइल है, तो इसी के थ्रू दोस्तों हम निफ्टी 50 का चार्ट को देखेंगे। फिर यहाँ पे दोस्तों हम ऑप्शन को बाई सेल करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा निफ्टी 50 का चार्ट लग चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर हम चार्ट को देख के ऑप्शन ट्रेडिंग करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कॉल पुट ऑप्शन के बारे में। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर अभी आपको लगता है कि ये चार्ट अभी ऊपर जाने वाला है, तो उस सिचुएशन में दोस्तों आप क्या कर सकते हो कि यहाँ से आके आप ये जो कॉल वाला प्रीमियम को बाई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों फिर से आपको लगता है कि यहाँ पर अभी मार्केट नीचे गिरने वाला है, तो उस कंडीशन में दोस्तों यहाँ पर आप पुट वाला ऑप्शन को बाई कर सकते हो। तो यही दोस्तों काम होता है ये कॉल पुट ऑप्शन का। अब यहाँ पर आपके सामने ये कॉल पुट का बहुत सारे प्रीमियम देखने को मिल जाते हैं। तो इनको देख के दोस्तों काफ़ी सारे लोग ये कंफ्यूज हो जाएंगे कि भाई हम कॉल पुट ऑप्शन तो बाई करेंगे, लेकिन इनमें से कौन सा प्रीमियम को बाई करेंगे तो हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो उनको दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा कि भाई आप बिगिनर हो तो ये जो स्पॉट प्राइस दिख रहा है इसी के आसपास का प्रीमियम का बाई कर सकते हो। जैसे कि 31 हो गया, 57, फिर पुट साइड में थर्टी टू फिफ्टी सिक्स। तो इसी स्पॉट प्राइस के आसपास का प्रीमियम का बाई कर सकते हो, या फिर कह लो कॉल साइड में इससे ऊपर का जितने भी आपको 100, 200, 300 के आसपास देखने को मिलता है, इनको दोस्तों आप कॉल साइड से बाई कर सकते हो। पुट साइड में भी दोस्तों उसी तरीके से यहाँ पर नीचे आपको 100, 200, 300, 400 तक जो भी प्रीमियम आपको देखने को मिलते हैं, इनको दोस्तों आप बाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ से दोस्तों ये छोटे मोटे प्रीमियम का बिल्कुल भी बाई नहीं करना, ये दोस्तों आउट ऑफ द मनी होते हैं। अब ये यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट तो काफ़ी ऊपर जा चुका है, अब यहाँ हमें लगता है कि मार्केट नीचे आने वाला है, तो उसके लिए तो दोस्तों यहाँ पर हम पुट ऑप्शन को बाई करेंगे। लेकिन कौन सा प्रीमियम को यहाँ से हम बाई करेंगे आप देख लीजिए। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर अभी हमने कुछ फोर थाउजेंड के आसपास बैलेंस ऐड किए थे, तो उसी के अनुसार दोस्तों यहाँ पर ये जो 141 के आसपास प्राइस चल रहा है, ये वाला प्रीमियम दोस्तों हमारे लिए अच्छा रहेगा, इसलिए इसका ऊपर आप क्लिक करो। देन यहाँ पर बाई के ऊपर क्लिक करना। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा, जहाँ पर आपको डिलीवरी इंट्राडे दो ऑप्शन देने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आप डिलीवरी को सिलेक्ट करोगे तो इस ऑप्शन को दोस्तों निफ्टी फिफ्टी का पूरा एक्सपायरी तक होल्ड करके रख सकते हो, यानी एवरी थर्सडे इसका एक्सपायरी रहता है, तो तब तक दोस्तों इसका आप होल्ड करके रख सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप इंट्राडे को सेट करते हो तो ये जो ऑप्शन दोस्तों इसको आप आज ही खरीद के आज ही मार्केट बंद होने तक सेल करना होगा, अदरवाइज यहाँ पर आपको चार्जेस वगैरह लग सकता है। द नेक्स्ट ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आएगा क्वांटिटी, यानी लॉट साइज यहाँ पे सेट कर सकते हो। जैसे कि एक लॉट में आपको 25 क्वांटिटी देखने को मिलता है, तो उसी तरह दोस्तों दो लॉट यहाँ पर सिलेक्ट करोगे तो 50 क्वांटिटी आ जाएगा। तीन लॉट के लिए दोस्तों 75 क्वांटिटी। तो इस तरीके से दोस्तों 25 क्वांटिटी हिसाब से यहाँ पर लॉट साइज का आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। हमारा बैलेंस 4000 के आसपास है, इसलिए 25 को यहाँ पे रहने देते हैं। फिर नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर प्राइस मार्केट, जो भाई मार्केट प्राइस में इसको खरीद सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पर लिमिट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर लिमिट वगैरह भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों मार्केट अभी चल रहा है 143 के आसपास, तो इसी के हिसाब से दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पर 130, 135 लगा सकते हो। जैसे कि 130 हमने यहाँ पर लगा दिया, तो जैसे ही दोस्तों इसका प्राइस 130 तक आएगा तभी जाके दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन हमारा बाई होगा, अदरवाइज बाई नहीं होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर मार्केट लिमिट सेट कर सकते हो। फिर नीचे दोस्तों अभी आपको यहाँ पर बाई वाला ऑप्शन देने को मिल जाएगा, सिंपली बाई के ऊपर क्लिक करके इसको दोस्तों आप बाई कर सकते हो। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ये ऑप्शन बाई हो चुका है। फिर बैक जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले ऑर्डर्स में जाएंगे तो देख सकते हैं ये ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। अब पोजीशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं अभी जो इसका पोजीशन चल रहा है कुछ 100 के आसपास। तो इतना दोस्तों यहाँ पर हमें प्रॉफिट दिख रहा है, इसका एक स्क्रीनशॉट ले जाते हैं। बाकी चार्ट को तो दोस्तों देख सकते हैं अभी भी मार्केट नीचे आ रहा है। जितना ज़्यादा दोस्तों मार्केट नीचे आएगा उतना ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर हमें प्रॉफिट होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि भाई ये पुट ऑप्शन का पावर है। अब दोस्तों बात करते हैं stop loss के बारे में। उसको दोस्तों यहाँ पर कैसे आप लगा सकते हो। सबसे पहले भाई जान लो stop loss क्या होता है। देखिए यहाँ पर प्रॉफिट की जगह कभी कभी आपको लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं हमारा भी लॉस होना स्टार्ट हो चुका है कुछ 50-60 के आसपास। तो ये छोटा लॉस दोस्तों बड़ा लॉस में कन्वर्ट ना हो जाए, यानी हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार तक ये लॉस ना चला जाए, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हम stop loss लगाते हैं, जहाँ पर हमें कुछ लिमिटेड ही लॉस होता है। ओके, तो यहाँ पर stop loss लगाने के लिए सबसे पहले तो दोस्तों इस प्रीमियम के ऊपर क्लिक करो। Then यहाँ पे दोस्तों आपके सामने add stop loss and target आ जाएगा, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करना है दोस्तों, फिर से यहाँ पे ओके करो। अब दोस्तों आपके सामने ये पेज आ चुका है। इसमें दोस्तों stop loss trigger, यहाँ पर जाके आपका जो stop loss का प्राइस को डाल देना। जैसे कि प्रीमियम का प्राइस अभी चल रहा है 152 के आसपास एंड इसको दोस्तों हमने खरीदे थे 146 में, तो उसी हिसाब से दोस्तों हमने कुछ 10-12 पॉइंट का stop loss लगाया है 134 का। तो आप भी दोस्तों आप अपने हिसाब से यहाँ पर stop loss लगा देना। Then यहाँ पर सेल के ऊपर क्लिक करो। तो ये दोस्तों हमारा सेल हो चुका है, यानी stop loss लग चुका है। अब यहाँ पर मैं पोजीशन में जाके दिखा देता हूँ। अभी भी दोस्तों यहाँ पर हमारा प्रॉफिट चल रहा है एंड मार्केट दोस्तों अभी भी नीचे आ रहा है। जैसे ही दोस्तों मार्केट 134 में टच करेगा, यानी यहाँ पर क्लिक करके इसका चार्ट को मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आने के बाद देख सकते हैं इसका जो प्राइस चल रहा है 151 के आसपास एंड इसको दोस्तों थोड़ा सा जूम आउट करेंगे तो देख सकते हैं यहीं कहीं पर मैंने खरीदा था इसको 146 में एंड इसमें दोस्तों हमारा stop loss लगा हुआ है 134 में। तो जैसे ही दोस्तों ये कैंडल धीरे धीरे करके नीचे आएगा यहाँ पर 130, 134 तक, तो ऑटोमेटिक दोस्तों ये प्रीमियम हमारा सेल हो जाएगा। भले ही दोस्तों इसका प्राइस और भी नीचे चला जाए, लेकिन दोस्तों हमें उतना लॉस होगा जितना हमने यहाँ पर stop loss लगाया है। बाकी यहाँ पर तो दोस्तों अभी भी हमें प्रॉफिट दिख रहा है। अब दोस्तों हम चाहते हैं कि इसको इस पोजीशन को एग्जिट करना, यानी दोस्तों आपको लगता है कि भाई आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो चुका है, इसको इस पोजीशन को किस तरीके से आप बंद कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना। सबसे पहले तो ऑर्डर में जाके आपने अगर stop loss लगाया है तो ये stop loss को दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके कैंसिल कर देना। stop loss को दोस्तों आप कैंसिल करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर इसको कन्फर्म करो, फिर डन। अब दोस्तों ये कैंसिल कन्फर्म हो चुका है। अभी फिर से दोस्तों यहाँ पर पोजीशन में जाके यहाँ पर ये प्रीमियम के ऊपर क्लिक करके एग्जिट वाला ऑप्शन आएगा, तो एग्जिट के ऊपर क्लिक कर देना। क्लिक करना है दोस्तों यहाँ पर मार्केट प्राइस या लिमिट प्राइस में आप सेल करना चाहते हो वो सेट कर सकते हो। उसके बाद करेंगे सेल। सेल करना है दोस्तों ये सेल हो चुका है, अब करेंगे डन। डन होने का दोस्तों देख सकते हैं हमें 293 का यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका है। बाकी इसको दोस्तों हम और थोड़ा सा होल्ड करते तो शायद हमें और भी ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाता, क्योंकि देख सकते हैं मार्केट अभी भी नीचे आ रहा है। बाकी इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप option trading कर सकते हो। कॉल ऑप्शन के भी दोस्तों सेम इसी तरीके से यहाँ पर बाई कर सकते हो एंड वहाँ पर भी इस तरीके से stop loss वगैरह लगा सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो एक लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।